आज हम यहाँ Industrial Automation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखेंगे यहाँ पे Industrial Automation क्या होता है, किस तरीके से एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है आजकल इंडस्ट्रीज़ में, Industrial Automation से क्या फ़ायदा होता है, किस तरीके से ये काम करता है, किस तरीके से PLCs का और DCS system एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ के अंदर कम्प्लीटली प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो मेरे पास एक पीपीटी है। इस पीपीटी में अपन देखेंगे कि किस तरीके से अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, साथ में DCS का इंटरेक्शन उनके साथ कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें अपन यहाँ पे देखने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप देखो यहाँ पे Automation का डेफिनेशन दे रखा है। Industrial automation refers to the collection of personal hardware and software that can affect और influence the safe, secure and reliable operation of any industrial process. तो ऑब्वियसली इंडस्ट्री के अंदर जो भी uh, एक पर्टिकुलरली अपने को हार्डवेयर की ज़रूरत पड़ेगी जो कि यूज़ होगा यहाँ पे, साथ में सॉफ्टवेयर होते हैं, DCS का सॉफ्टवेयर होता है या PLCs को जो प्रोग्राम करने के लिए, साथ में स्काडा सॉफ्टवेयर होता है ताकि उसको मॉनिटर भी कर सकें अपन, है ना। तो इस तरीके से एक Industrial Automation जो है प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए अपन यूज़ कर रहे हैं। Industrial automation is the use of control system. Obviously एक कंट्रोल सिस्टम होगा। Control system in the sense यहाँ पे प्रोसेस को मुझे पूरा कंट्रोल करना है, तो उसमें क्या-क्या हार्डवेयर सिस्टम, जैसे PLCs के अंदर एनालॉग इनपुट कार्ड्स होती है, डिजिटल इनपुट कार्ड्स होती है, साथ में स्काडा सिस्टम होता है। तो किस तरीके से सेंसर जो भी फील्ड में लगे हैं या फाइनल कंट्रोल एलिमेंट्स जो भी फील्ड में लगे हैं उनको ऑपरेट करना है अपने को। तो उनको ऑपरेट करने के लिए अपने पास क्या-क्या लॉजिक्स यूज़ करेंगे, किस तरीके से अपन टेक्नोलॉजी का आगे यूज़ करने वाले हैं, वो सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप सेकंड पॉइंट देखते हैं तो industrial automation is the use of control systems such as computers and robot. Obviously computer system पे ही आप प्रोग्राम कर पाओगे, और robots and information technologies for handling different processes. Obviously process को ही कंट्रोल कर रहे हैं, साथ में अगर सीक्वेंशियल लॉजिक अगर अपन PLCs के अंदर बनाते हैं तो उससे मशीनरीज को भी अपन कंट्रोल कर सकते हैं, and machineries in an industry to replace human beings, है ना। तो ह्यूमन बींग्स को कम से कम यूज़ करना है अपने को। बेसिकली Industrial Automation का मेन रोल ही है कि इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री के अंदर जो भी जितना भी प्रोसेस है मैक्सिमम ऑटोमेटिक हो जाए और ह्यूमन इंटरेक्शन मशीन्स के साथ बिल्कुल ख़त्म हो जाए, है नेक्स्ट मेरा जो पीपीटी है इसके अंदर अगर आप देखें तो बेनिफिट्स ऑफ Industrial Automation में अगर आप देखोगे तो इंक्रीज्ड प्रोडक्टिविटी, इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होगा? ऑब्वियसली अगर जो जो काम ह्यूमन बींग्स दस घंटे में कर रहे हैं, मशीन आजकल दो घंटे में कर देती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंसिस्टेंसी होती है। ह्यूमन बींग्स कभी भी कंसिस्टेंटली कंटिन्यूसली काम नहीं कर पाते हैं, है ना। लेकिन मशीन्स को अपन एक बार प्रोग्राम कर दें और पूरा मशीन्स को अपन किसी भी तरीके से जो भी अपना रिक्वायरमेंट है उसको कंप्लीट करने के लिए किसी भी तरीके से प्रोग्राम करेंगे तो वो उसी तरीके से बिहेव करने लगेगा सिस्टम। इसी तरीके से अगर आप नेक्स्ट पॉइंट देखते हो तो product produced are more consistent. Obviously for example consistent product का मतलब ये होगा कि अगर आप वर्ल्ड में फॉर एग्जांपल अगर अपन पेप्सी का एग्जांपल लेते हैं, पेप्सी क्या है वर्ल्ड में आप कहीं भी जाओगे सेम ही टेस्ट आता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे हर एक इंग्रेडिएंट पर्टिकुलर अमाउंट में मिला हुआ है। कैसे मिला हुआ है? ऑब्वियसली जो भी मेरे इंग्रेडिएंट्स के टैंक्स होते हैं उनमें से एक पर्टिकुलर रेशियो में मुझे लिक्विड को मिक्स करना है। तो ये सारी चीज़ें मशीन्स के थ्रू ज़्यादा बेटर तरीके से की जा सकती है। ह्यूमन बींग्स से हमेशा गलती होने के चांसेस रहते हैं, हमेशा same amount of liquid mix नहीं होगा, है ना। फॉर एग्जांपल अगर आप चाय भी बनाते हो तो अलग अलग बार चाय बनाओगे तो अलग अलग टेस्ट आएगा। उसी तरीके से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मशीन्स और industrial automation consistent product produce करने के लिए ज़्यादा रिलायबल होता है। नेक्स्ट क्या है मेरा? Product produced are more reliable. Obviously जो प्रोडक्ट की फिनिशिंग होती है काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी, इसलिए they are more reliable. Decreased labour expenses, obviously for example मेरे पास यहाँ पे छः प्रोसेसेस हैं। छः प्रोसेसेस में सपोज मेरे को एक प्रोसेस पे दस आदमी लगा के रखे हुए हैं, दस आदमी लगा रखे हैं तो छः प्रोसेसेस में मेरे को साठ आदमी लगेंगे। अब साठ आदमी अगर लगे हैं तो ऑब्वियसली एक एक को भी अगर मैं दस हज़ार दूँगा तो टोटल मेरे पास एक महीने का अगर आप खर्चा देखोगे तो छः लाख रुपए मुझे देने पड़ रहे हैं। लेकिन वही काम अगर मैं Industrial Automation का यूज़ करके चार या पाँच इंजीनियर्स का यूज़ करके सारा का सारा सिस्टम DCS पे लेके आ जाऊँ या इस PLCs पे लेके आ जाऊँ, तो यहाँ पे मेरा पूरा का पूरा काम क्या हो जाएगा, मशीन्स पे बैठे बैठे ही एक ही जगह से कंट्रोल कर सकता हूँ मैं। तो यहाँ पे मेरे पास जो ह्यूमन इंटरवेंशन है पूरा का पूरा ख़त्म हो गया। इससे जो मेरे अब मेरे पास सिर्फ पाँच छः इंजीनियर्स हैं उनको सैलरी देनी है, मेरे को छः लाख की जगह तीन या चार लाख में ही काम हो जाएगा। इस तरीके से मैं लेबर एक्सपेंसेस को कम कर सकता हूँ।
उसी तरीके से अगर आप देखोगे increasing safety in working conditions, obviously human intervention अगर कम है मशीन्स पे, ज़्यादा से ज़्यादा काम मेरा जो है कंट्रोल रूम के अंदर ही बैठ के हो जा रहा है, तो एक्सीडेंट होने के चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। तो ये मेरा सबसे बड़ा एक एडवांटेज होता है। इसी तरीके से नेक्स्ट अगर अपन देखें तो यहाँ पे <clears throat> हिस्ट्री ऑफ Automation में अगर आप देखोगे तो सबसे पहले मैनुअल कंट्रोल हुआ करता था। मैनुअल कंट्रोल मतलब वही ह्यूमन बींग्स का यूज़ करेंगे आप कंट्रोल करने के लिए। फिर थोड़ा सा एडवांसमेंट हुआ तो यहाँ पे न्यूमेटिक कंट्रोल आ गया। न्यूमेटिक कंट्रोल का मतलब यहाँ पे ये है कि मेरी जो मशीन्स थी वो सारी की सारी एयर प्रेशर के थ्रू कंट्रोल होती थी। फिर इसके बाद अगर आप देखोगे तो hard wire logic control, hard wire logic control का मतलब यहाँ पे ये है कि रिलेस और कॉन्टेक्टर्स का मैं यूज़ करता था, वायरिंग लॉजिक बनाता था, ये किसी भी चीज़ से किसी पर्टिकुलर चीज़ को ऑपरेट कराएंगे, इस तरीके से एक के बाद एक सीक्वेंशियल हार्डवायर टाइमर्स लगेंगे और चीज़ें लगेगी, तो वो सारा एक क्या हो जाता है, हार्डवायर लॉजिक कंट्रोल में आ जाता है। उसी तरीके से फिर और आगे थोड़ा सा एडवांसमेंट आया तो electronics पे आए हैं अपन, जिसमें लॉजिक गेट्स का यूज़ होने लगा फाइनली। लेकिन मेरे पास अब जो चल रहा है वो PLC और DCS system चल रहा है, है ना। इसी के बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे Industrial Automation में यहाँ पे जो मेन कंपोनेंट्स अपन यूज़ करते हैं वो कौन कौन से हैं ये देखते हैं। तो यहाँ पे फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स की अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे लेवल सेंसर्स, टेम्परेचर सेंसर हो गए, जैसे प्रोसेस पैरामीटर होते हैं, लेवल हो गया, टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, फ्लो हो गया, इनको कंट्रोल करने के लिए अपन क्या करते हैं, यहाँ पे पहले तो मुझे उसको मॉनिटर करना पड़ेगा कि फील्ड में कितना चल रहा है। फॉर एग्जांपल लेवल ये, तो लेवल मेरा कितना परसेंट चल रहा है ये अगर मुझे पता चलेगा तभी तो मैं आगे का सोच पाऊँगा। तो पहले मुझे इनको मॉनिटर करना है, तो मॉनिटर करने के लिए यहाँ पे अलग-अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स मैं यूज़ करूँगा। उसी के बाद इनको कंट्रोल करने के लिए फिर मुझे लॉजिक लगाना पड़ेगा, जो भी मेरा रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से मैं लॉजिक लिखूंगा और उसी के बाद में उस PLC या DCS के आउटपुट से फाइनली फील्ड के इंस्ट्रूमेंट्स को कंट्रोल करने वाला हूँ। इसी के बाद नेक्स्ट मेरा जो है कंट्रोल हार्डवेयर में हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर फॉर देखेंगे तो यहाँ पे PLC है। PLC क्या होती है, programmable logic controller. Programmable logic control मतलब आप इसको प्रोग्राम कर सकते हो एज पर द रिक्वायरमेंट, और प्रोग्रामेबल इन द सेंस ये भी बोल सकते हैं बार बार आप इसमें से प्रोग्राम डिलीट करके बार बार इसमें अपलोड कर भी सकते हो, है ना। जो एग्जिस्टिंग है प्रोग्राम है उसको अपडेट भी कर सकते हैं। लॉजिक है ऑब्वियसली जो भी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से मुझे चलाना है तो एक लॉजिक डेवलप करना पड़ेगा अपने को। कंट्रोलर है क्योंकि फाइनली जो भी प्रोसेस है उसको कंट्रोल कर रहा है, इसलिए इसको कम्प्लीटली अपन क्या बोलते हैं, पीएल प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। इसी के बाद DCS की बात करें तो डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल सिस्टम जो कि अपग्रेडेड वर्जन ऑफ PLC होता है, इसमें large number of input outputs को और एक साथ कंट्रोल कर सकते हैं अपन, है ना।
और जब भी प्रोसेस लेवल पे बात आती है तो ज़्यादातर DCS system ज़्यादा रिलायबल है as compare to PLCs. इसी के बाद अगर आप बात करोगे पीआईडी कंट्रोलर्स, जो कि पहले हार्डवेयर में आते थे, लेकिन अब ये सारे PLCs के सॉफ्टवेयर या DCS के सॉफ्टवेयर में भी अवेलेबल होते हैं। तो किस तरीके से काम करते हैं ये सारी चीज़ें अपन आगे देखेंगे। फिर सीएनसी हो गया, जैसे कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल, इस तरीके से ये क्या होते हैं अलग अलग टाइप के मेरे पास हार्डवेयर है, है ना। इसी के बाद अगर आप देखोगे तो कंट्रोल सॉफ्टवेयर में मेरे पास स्काडा सिस्टम होता है। स्काडा का मतलब होता है supervisory control and data acquisition. Supervisory मतलब यहाँ पे किसी भी चीज़ को मॉनिटर कर रहे हैं अपन digitally on computer system. For example मेरे पास लेवल है तो टैंक का लेवल भी यहाँ पे फिल होता हुआ दिखेगा, परसेंटेज ऑफ लेवल दिखता रहेगा अपने को। उसी तरीके से कोई भी प्रोसेस पैरामीटर अगर अपन देखना चाहते हैं तो डायरेक्टली अपने को कंप्यूटर सिस्टम पे ही दिख जाएगा थ्रू एनिमेशन, यहाँ पे स्काडा के थ्रू अपन देख पाएंगे, है ना। उसके बाद कंट्रोल कर रहे हैं, ऑब्वियसली किसी भी चीज़ को बंद चालू करना है, किसी चीज़ को मॉनिटर करना है, है ना, तो वो भी अपन कैसे कर सकते हैं, स्काडा से ही कर सकते हैं। And data acquisition, data acquisition का मतलब डेटा को एनालाइज करना है, एक्सेल शीट पे ट्रांसफ़र करना है, मैनेजमेंट MES system के थ्रू मैनेजमेंट को दिखाना है डेटा, तो वो सारी चीज़ें भी अपन स्काडा के थ्रू कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे Automation Installation में जो सीक्वेंस फॉलो किया जाता है दे रखा है। तो बॉटम में अगर आप देखोगे सबसे पहले क्या दिया हुआ है, सेंसर्स प्लेस्ड इन फील्ड्स, है ना। तो फील्ड में जो भी सेंसर्स लगे हुए हैं उसके बाद ये कहाँ जाएंगे, जंक्शन बॉक्स पे जाएंगे। जंक्शन बॉक्स मतलब वहाँ फील्ड के अंदर ही जंक्शन बॉक्स होंगे जहाँ पे अलग-अलग सेंसर्स का डेटा एक साथ कहाँ जाएगा, जंक्शन बॉक्स के अंदर चला जाएगा। अब जंक्शन बॉक्स में क्या लगी होती है, टर्मिनल स्ट्रिप्स लगी होती है, या उसको टर्मिनल बॉक्स भी बोलते हैं, टीबी उसका शॉर्ट फॉर्म है। और उसी के बाद उन टीबी से ये सारा का सारा डेटा मेरी मार्शलिंग कैबिनेट या कंट्रोल पैनल के अंदर जाता है, जो कि मेरी कंट्रोल रूम में लगी हुई है। अब कंट्रोल रूम में आ, फिर मार्शलिंग कैबिनेट के अंदर अगर आप देखोगे तो number of analog input modules लगे रहेंगे या डिजिटल इनपुट मॉड्यूल लगे रहेंगे, है ना। तो आईओ मॉड्यूल्स एंड सीपीयू के पास जाएगा ये अल्टीमेटली, और उसी के बाद ये स्काडा सिस्टम या एचएमआई पे अपने को दिखने वाला है। इस तरीके से Automation Installation का प्रोसीजर होता है फील्ड से लेके एचएमआई तक, है ना। इसी के बाद नेक्स्ट अगर आप देखो तो यहाँ पे अपने पास एक एग्जांपल है जिसमें छः सेंसर्स लगे हुए हैं। छः सेंसर्स अलग अलग टाइप के हैं, टू वायर सेंसर्स हैं ज़्यादातर। ये सारे के सारे सेंसर कहाँ जा रहे हैं, जंक्शन बॉक्स पर जा रहे हैं। जंक्शन बॉक्स में जाने के बाद ये एक मल्टी कोर केबल के थ्रू मैं कंट्रोल रूम में भेज रहा हूँ। जैसे फील्ड यहाँ पे देखो अलग अलग सेंसर्स हैं, ये सेंसर जंक्शन बॉक्स में गए और उसके बाद ये field junction box to control room में चलेगा, जो कि बेसिकली मार्शलिंग कैबिनेट में जा रहे हैं, है ना। ये पूरा व्यू आप देख लो यहाँ पे किस तरीके से दिख रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे मल्टीपल यहाँ पे सेंसर्स हैं, फिर फील्ड जंक्शन बॉक्स दिख रहे हैं, फिर यहाँ पे सेकेंड स्टेज में अगर आप देखोगे मार्शलिंग कैबिनेट है। मार्शलिंग कैबिनेट के अंदर जो PLCs लगी हुई है और DCS हार्डवेयर लगा हुआ है उसके अंदर ये जा रहे हैं, और उसी के बाद ये कंप्यूटर सिस्टम या ऑपरेटर के पास ये डेटा जा रहा है, है ना। तो controlling and monitoring both the things can be done directly और इनडायरेक्टली थ्रू DCS और PLC system, है ना। इस तरीके से Industrial Automation कम्प्लीटली काम करता है, है ना। अब बाकी का जो है नेक्स्ट क्लास में अपन देखेंगे, जिसके अंदर देखेंगे किस तरीके से PLC होती है, किस तरीके से PLC काम करती है, ये सारी चीज़ें अपन देखने वाले हैं, है ना।